तो दोस्तों स्वागत है आपका मेरे न्यू ब्लॉग में। तो दोस्तों अभी मैं आपको दिखाऊंगा एक बहुत ही ब्यूटीफुल snake, जिसे बोलते हैं कॉमन wolf snake, जो कि अभी मैंने रेस्क्यू कर लिया है। दोस्तों ये मेरे हाथ में ही आप देख सकते हैं दोस्तों, कॉमन wolf snake, और इसे मैं अभी इस jungle में यहाँ पर रिलीज़ कर दूंगा, जो कि बहुत ही प्यारा snake है। तो आइए दोस्तों देखते हैं कि इसका रिलीज़ कैसे होता है। उससे पहले मैं आपको इसके बारे में कुछ बताऊंगा, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले, आइकन बेल बटन दबाना बिल्कुल ना भूले, जिससे मेरी वीडियो कब अपलोड हो रही है आपको पता चल जाएगा। आप दुनिया के किस कोने से मेरी वीडियो देख रहे हैं आप ज़रूर एक कमेंट करिएगा, क्योंकि मैं आपको thanks बोल सकूं। तो दोस्तों आइए देखते हैं कि इसका रिलीज़ कैसे होता है। तो हेलो दोस्तों, अभी कॉमन wolf snake को मैंने बोतल से बाहर निकाल लिया है, जो कि आप देख सकते हैं कॉमन wolf snake, जो कि मेरे हाथ में ये अभी उंगली में लपटा हुआ बैठा हुआ है। बहुत ही प्यारा कॉमन wolf snake, बिल्कुल भी जहरीला नहीं होता है ये। अक्सर लोग इसे कॉमन क्रैच समझ के मार देते हैं, और घर में ये आ जाता है, चूहे, छिपकली, मेढक की वजह से ये आ जाता है। अभी ठंड का मौसम चल रहा है, तो ये मुझे अभी नैनी से एक घर में ही मिला, जो कि उनके बेड के अंदर ही था। ये वहाँ पर मतलब कम्बल और रजाई के बीच में ये छुप कर बैठा था। वो बता रहे थे मेरे यहाँ वो तीन हफ्ते से है। मैं रेस्क्यू का वीडियो नहीं बना पाया और मैं रिलीज़ का वीडियो आपको बना के दिखा रहा हूँ। इसे मैं इस प्यारे से नेचर में यहाँ पे रिलीज़ कर दूंगा दोस्तों। तो आइए देखते हैं कि इसका रिलीज़ कैसे होता है। और इस सांप को आप अच्छी तरह से पहचान लीजिए, बिल्कुल भी इसे मारे ना, इसमें जहर नहीं होता है। ये आप देख सकते हैं, इसमें स्पॉट होते हैं, yellow spot and brown colour की बॉडी होती है इसकी। और कॉमन क्रैत की बॉडी जो होती है वो black होती है एंड वाइट धारी होती है, जो कि जैसा कि आप जामुन खाते हैं, जामुन कलर की बॉडी, उसके बाद वाइट वाइट धारी। वो भारत का सबसे जहरीला सांप है कॉमन क्रैत, पर ये ब्राउन होता है और इसकी स्पॉट धारियाँ येलो में आती है या तो वाइट में आती है। ये आप देख सकते हैं, ये बिल्कुल भी जहरीला नहीं होता है। तो दोस्तों आइए देखते हैं कि इसका रिलीज कैसे होता है। तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा कि अपनी मंजिल की ओर रवाना हो गया common wolf snake. Okay friend, see you next video. Okay, good bye.